बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का। चलिए आज शुरू करने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर 45 T.S Grewal का। देखिए हम उन्हीं क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे हैं जो कि अक्सर बच्चों को प्रॉब्लम करते हैं। तो हम क्वेश्चन नंबर 45 T.S Grewal का डिस्कस कर रहे हैं और सेम ऐसा ही क्वेश्चन आपको डी के गोयल में भी मिल जाएगा। ठीक है, डिजिट बदल जाएंगी, ठीक है, बट स्टेटमेंट सेम है, क्वेश्चन सेम है। हाँ, ये है कि वह उसका रेट बदल सकता है, उसकी डिजिट बदल सकती है और कुछ नहीं, बाकी क्वेश्चन सेम है। तो चलिए देखिए इसको सॉल्व करने के लिए हमें करना क्या है। सबसे पहली चीज़ तो आप क्वेश्चन को ढंग से पढ़िए। अक्सर बच्चे क्या करते हैं, क्वेश्चन नहीं रीड करते, पहले ही डायरेक्ट सोचते हैं कि सॉल्यूशन मिल जाए। तो ये सबसे बड़ी गलत बात है। आप पहले क्वेश्चन को ढंग से समझिए, क्वेश्चन क्या कह रहा है, वो क्या कहना चाह रहा है। अगर आप उस जो कहना चाह रहा है आप उसे समझ गए तो आप इजीली किसी भी क्वेश्चन का सॉल्यूशन कर सकते हैं। तो जैसे कि सबसे पहले इसमें क्या कह रहा है, ए एंड बी दो पार्टनर है, sharing profit and losses in the ratio of three to two, profit sharing ratio three to one दे रखा है, थ्री टू वन इनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो हो गया। फिर क्या कह रहा है, on first April twenty twenty their capitals were, और एक तारीख एक अप्रैल 2020 को उनकी कैपिटल दी है, ए की पचास हज़ार, बी की तीस हज़ार। ड्यूरिंग द ईयर इकतीस मार्च 2021, ठीक है, यानी ईयर के एंड में, the firm earned up net profit of rupees पचास हज़ार। फर्म यानी ईयर के एंड में जब फर्म क्लोज हुई तो फर्म का प्रॉफिट कितना है, पचास हज़ार रुपये। The terms of partnership, terms of partnership का मतलब पार्टनरशिप डीड में ये बातें कही गई हैं। तो क्या क्या बातें कही हैं, पहला है interest on capital is to be allowed six percent per annum. दूसरा क्या कह रहा है, A will get a commission of two percent on turnover. किस पे कह रहा है कमीशन, टर्नओवर पे। तो टर्नओवर का मतलब क्या होता है, टर्नओवर का मतलब होता है सेल, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, एनुअल सेल। कौन सी सेल है ये, टोटल सेल हम इसे कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो टर्नओवर का मतलब क्या है, टोटल सेल। तो जैसे कि हम आगे देखेंगे अभी हमें टर्नओवर भी दिख जाएगा। फिर क्या है, B will get a salary of rupees five hundred per month. B को जो है पाँच सौ रुपये पर मंथ सैलरी है। और B will get a commission of five percent on profit after deduction of all expenses including such commission, ठीक है। तो यहाँ पे कमीशन बी का भी दिया गया है। Partners drawing for the year were, हमें पूरे एनुअल ड्राइंग भी दे रखा है ए और बी की। फिर हमें क्या दिया, turnover for the year was rupees three lakh. हमें पूरे साल का टर्नओवर यानी टोटल सेल भी गिवन है। क्या गिवन है, टोटल सेल, ठीक है। तो एनुअल सेल हमें गिवन है और इसी के बेस पे हमें कमीशन कैलकुलेट करना है ए का, ठीक। तो चलिए अब इसको सॉल्व करते हैं। हमें क्वेश्चन में कहा गया क्या है प्रिपेयर करने को, पहले ये देख लें। After considering the above facts you are required to prepare profit and loss appropriation account and partners capital account. तो यहाँ देखिए लगभग छः नंबर का क्वेश्चन है, इसमें दोनों चीज़ का है आपसे, पी एंड एल एप्रोप्रिएशन भी कहा है बनाने को और पार्टनर्स कैपिटल भी कहा है। तो चलिए देखिए हम कैसे प्रिपेयर करते हैं। हम सबसे पहला काम क्या करेंगे, हम फॉर्मेट बनाएंगे प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन का। चलिए तो देखिए सबसे पहला काम हम क्या करेंगे, प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन बनाएंगे। Profit and loss appropriation account, ठीक है। तो जैसा कि आप सभी को पता है, हम लोग क्वेश्चन नंबर 45 कर रहे हैं, ठीक है। इसका फॉर्मेट हम कैसे बनाएंगे ये अभी हम आपको दिखा रहे हैं। जैसे कि अभी कुछ देर पहले हमने, अ, हमने एक लास्ट क्वेश्चन में भी दिखा, डिस्कस किया था इसके फॉर्मेट के बारे में, लेकिन फिर से हम लोग यहाँ बना रहे हैं पर्टिकुलर, ठीक है, अमाउंट, पर्टिकुलर एंड अमाउंट, ठीक है। तो हमने फॉर्मेट प्रिपेयर कर लिया। जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ, ये साइड हमारा डेबिट साइड होता है और ये हमारा होता है क्रेडिट साइड। तो चलिए अब हम सबसे पहले एंट्री करते हैं, कौन-कौन सी एंट्री होंगी। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि पी एंड एल अप्रोप्रिएशन हम सबसे पहले नेट प्रॉफिट रिकॉर्ड करते हैं, और नेट प्रॉफिट किधर आता है, क्रेडिट साइड आता है, तो बाई नेट प्रॉफिट। तो क्वेश्चन अभी हम लोगों ने डिस-, देखा भी था कि उसमें नेट प्रॉफिट कहाँ गिवन है, फिर से मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए क्वेश्चन में आपको जो नेट प्रॉफिट है वो साफ-साफ लिखा हुआ है कि स्टार्टिंग में ही दिया है the firm earned a net profit of rupees fifty thousand. तो फर्म का जो नेट प्रॉफिट है कितना है, पचास हज़ार रुपये। तो नेट प्रॉफिट कहाँ आता है हमारा, पी एंड एल अप्रोप्रिएशन के क्रेडिट साइड में। तो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ हमने यहाँ पे नेट प्रॉफिट शो कर दिया। अब देखते हैं इसमें अप्रोप्रिएशन में क्या-क्या कहा गया है। सबसे पहले कहा गया है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कितना, सिक्स परसेंट पर एनम। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि जो ए की कैपिटल है वो फिफ्टी थाउजेंड है, ठीक है, और फिफ्टी थाउजेंड का हमें क्या करना है, सिक्स परसेंट के रेट से निकालना है। यहाँ पे कोई कैपिटल चेंज तो हुई नहीं है ड्यूरिंग द ईयर, तो इसलिए टोटल कैपिटल पे आप डायरेक्ट सिक्स परसेंट कैलकुलेट कर देंगे। तो सिक्स फाइव या थर्टी, यानी थ्री थाउजेंड रुपीज़ का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल एक आ गया। अब इसी तरह से बी का कैलकुलेट करेंगे, जो बी की कैपिटल थी वो थर्टी थाउजेंड है, ठीक है, और थर्टी थाउजेंड का सिक्स परसेंट हम कैलकुलेट कर लेंगे तो कितना आएगा, एटीन हंड्रेड आ जाएगा, ठीक है। तो अट्ठारह सौ रुपये इसका आ गया इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। तो दोनों का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हम कहाँ डालेंगे, पी एंड एल अप्रोप्रिएशन के कहाँ, डेबिट साइड, क्योंकि फर्म के लिए क्या होता है, एक्सपेंस। तो यहाँ पे आएगा टू इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, ठीक है, तो to interest on capital account. तो एक ही क्या इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आया था, अ, थ्री थाउजेंड, और जो बी है पार्टनर उसका था एटीन हंड्रेड। तो दोनों का जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हो गया वो फोर थाउजेंड एट हंड्रेड हो गया, ठीक है। अब जरा देखिए इस क्वेश्चन में और क्या कहा गया, किसी को सैलरी मिली है? जी हाँ। अच्छा, सेकंड पॉइंट पे हमें कहा है बी में A will get a commission of ten two percent on turnover. तो जैसे कि मैंने आपको दिखाया था कि turnover for the year was rupees three lakh, तो हमें यहाँ पे टर्नओवर गिवन है थ्री लाख रुपीज़ का, तो एस कमीशन क्या आ जाएगा, ए का कमीशन हो जाएगा आपका, आपकी कैपिटल थी थ्री लाख, सॉरी टर्नओवर था थ्री लाख रुपीज़ का, इंटू टू परसेंट का है, तो ये सीधा निकाल लीजिए इंटू टू अपॉन हंड्रेड, कितना आ गया सिक्स थाउजेंड रुपीज़ आपका कमीशन आ गया। तो ए का कमीशन हमें मिल गया है सिक्स थाउजेंड, तो हम यहाँ पे डाल देंगे। कमीशन आपका कहाँ आता है, ये पी एंड एल अप्रोप्रिएशन के डेबिट साइड में आएगा, क्योंकि ये भी फर्म के लिए क्या है, एक्सपेंस है। तो आ गया एज कमीशन, क्लियर। तो एज कमीशन हमें मिल गया है, कितना रुपया है, ए का कमीशन अभी हमने कैलकुलेट कर लिया सिक्स थाउजेंड रुपीज़। अब चलिए आगे देखते हैं क्या कह रहा है। तो ए के कमीशन के बाद क्या कह रहा है, C will get, C will be get a salary of rupees five hundred per month. तो सी की सैलरी पाँच, पाँच सौ रुपये पर मंथ है, तो पूरे साल की कितनी होगी, five hundred into twelve, twelve से आप मल्टीप्लाई कर देंगे तो सिक्स थाउजेंड आ जाएगा इसका, ठीक है। तो सिक्स थाउजेंड रुपीज़ इसकी क्या होगी सैलरी, और सैलरी भी कहाँ आता है, P and L appropriation account के डेबिट साइड में। तो टू ए को सैलरी मिल रही है, तो टू एज सैलरी अकाउंट, ठीक है। तो इसकी सैलरी कितनी हो गई, सिक्स थाउजेंड रुपीज़। तो हमें दोनों का मिल गया सैलरी, और सॉरी सैलरी बी की है नॉट ए की, हमने ध्यान नहीं दिया। तो जो सैलरी है वो एक्चुअली में बी की है ना कि ए की, तो इसको सही कर लीजिए। यहाँ हम क्या लिखेंगे, बी सैलरी, ठीक। अच्छा, अब आगे देखिए क्या कह रहा है, बी की सैलरी हमने रिकॉर्ड कर दी। इसके बाद क्या कह रहा है, B will get a, B will get a commission of five percent on profit after deduction of all expenses including such commission. कहने के बाद सारे एक्सपेंस माइनस करने के बाद, ठीक है, जो भी नेट प्रॉफिट बचेगा उस पर फाइव परसेंट का कमीशन कैलकुलेट करना है। और यहाँ पे क्या एक लाइन ये, ये जो लिख रहा है इंक्लूडिंग सच कमीशन, ये आप ध्यान से दीजिएगा। इंक्लूडिंग सच कमीशन का मतलब है आफ्टर कमीशन, यानी यहाँ पे जो फार्मूला लगेगा कमीशन का वो क्या लगेगा, आफ्टर का फार्मूला लगेगा। तो चलिए कैसे करेंगे कैलकुलेट, ये हम आपको दिखाते हैं। तो हम क्या करेंगे, इसको एक पेज पे, अलग पेज पे कैलकुलेट करेंगे। तो बी का कमीशन हमें कैलकुलेट करना है, ठीक है।
B's commission. तो बी के कमीशन को कैलकुलेट करने के लिए क्या क्या है, net profit after deducting all items, जो भी ट्रांजेक्शन है वो सबको माइनस कर, माइनस करना है। तो जैसा कि हम लोग देख पा रहे हैं कि हमें नेट प्रॉफिट कितना गिवन था इस क्वेश्चन में, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का, है ना। अभी हमने पी एंड एल अप्रोप्रिएशन में इसको लिखा है, तो पी एंड एल अप्रोप्रिएशन हमने लिखा है फिफ्टी थाउजेंड का नेट प्रॉफिट है, तो यहाँ आ जाएगा फिफ्टी थाउजेंड हमारा नेट प्रॉफिट आएगा, माइनस जो भी एक्सपेंसेस हैं, तो एक्सपेंस क्या है चार हज़ार आठ सौ ये है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, छः हज़ार ए का कमीशन है और बी की सैलरी छः हज़ार है, तो छः छः प्लस बारह, बारह प्लस चार, सोलह हज़ार आठ सौ रुपये। तो सोलह हज़ार आठ सौ रुपये का जो है हमारा एक्सपेंस है, तो माइनस कर देंगे सिक्सटीन थाउजेंड एट हंड्रेड, ठीक है। और इसने क्या कहा है कि सारे एक्सपेंस माइनस करना है इंक्लूडिंग हिज ओन कमीशन, मतलब उसका भी कमीशन, यानी क्या हो गया आफ्टर कमीशन। तो आफ्टर का फॉर्मूला क्या है, रेट ऑफ कमीशन कितना है फाइव परसेंट है, और नीचे क्या होगा five upon hundred plus five, ठीक है, क्योंकि आफ्टर का फॉर्मूला लगेगा। इसमें क्या लिखा है यहाँ पे देखिए एक लाइन लिखी है इंक्लूडिंग सच कमीशन। तो इंक्लूडिंग सच कमीशन का मतलब है कि जो पार्टनर का कमीशन हम कैलकुलेट कर रहे हैं, बी का जो कमीशन है वो भी हमें यहाँ पे इंक्लूड कर लेना है, यानी वो भी डिडक्ट होगा, बट वो हमें अभी पता नहीं है, इसलिए यहाँ पे फॉर्मूला कौन सा लगेगा आफ्टर का, ठीक है। अगर वो कमीशन हमें पता होता तो माइनस कर लेते, लेकिन पता है नहीं, तो इसलिए हम आफ्टर का फॉर्मूला अप्लाई करना है। तो जरा आप इसे माइनस कर दिए कितना आ जाएगा ज़ीरो ज़ीरो, दस में से आठ के बच्चे दो, ठीक है, और नौ में से छः गए, छः गए बच्चे तीन, ठीक, और चार में से एक गए बच्चे तीन, thirty three thousand two hundred rupees आपका आ गया ये नेट प्रॉफिट बचा हुआ into five upon one hundred five, ठीक है। तो इसे आप सॉल्व कर लीजिए, five upon one hundred five है तो फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, फाइव वन जा फाइव, यानी ट्वेंटी वन हो गया। अब इसमें हम मल्टीप्लाई कर देंगे, देखिए हमारा ये किससे माइनस होगा, डिवाइड कर देंगे इसको, तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी वन वन जा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन वन जा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन यहाँ माइनस कर देंगे तो कितना बचा टू और वन, ट्वेल्व बचा और ये फिर टू आ जाएगा, तो वन हंड्रेड ट्वेंटी टू हो जाएगा। तो इसको हम डिवाइड कर लेते हैं, कितना आ रहा है हमारा रिजल्ट। चलिए इतना हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, हम सीधा कैलकुलेट करेंगे कैलकुलेटर के थ्रू, ठीक है। तो कैलकुलेटर के थ्रू कैलकुलेट कर लेते हैं। हमारा thirty three thousand two hundred था, two hundred into five divided by वन ज़ीरो फाइव, तो पंद्रह सौ अस्सी दशमलव आठ nine five, fifteen hundred eighty point nine यानी फिफ्टीन हंड्रेड एटी वन, ठीक है। आई थिंक हमने ये किया thirty three thousand two hundred, ठीक है, सही है, ठीक है। तो इसको जब हम कैलकुलेट करेंगे तो हमारा आ जाएगा फिफ्टीन हंड्रेड एटी वन। तो हमारा जो कमीशन आ रहा है वो फिफ्टीन हंड्रेड एटी वन आएगा, ठीक। हमें कमीशन मिल गया फिफ्टीन हंड्रेड एटी वन, और इस कमीशन को हम कहाँ रिकॉर्ड करेंगे, पी एंड एल एप्रोप्रिएशन में। तो एप्रोप्रिएशन में आ जाएगा टू बीस कमीशन, ठीक है, बीस कमीशन अकाउंट फिफ्टीन हंड्रेड एटी, ठीक है। तो ये हमें कमीशन मिल गया। अब हमें क्या निकालना है, डिविजिबल प्रॉफिट। तो क्या आ जाएगा, टू डिविजिबल प्रॉफिट। तो डिविजिबल प्रॉफिट कैलकुलेट कर लीजिए फटाक से। अब आप जो है इसमें देखिए हमें क्वेश्चन कहीं इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग दिया है, चेक करिए। इस क्वेश्चन में हमें ड्राइंग तो दिया है but rate of interest on drawing कहीं नहीं गिवन है, इसलिए हमें इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं है। आप ध्यान से दीजिए यहाँ पे क्या कह रहा है, partners drawing for the year were rupees eight thousand and six thousand. तो इनका कहीं रेट ऑफ इंटरेस्ट दे नहीं रखा ड्राइंग का, ठीक है। तो इट मीन्स हमें इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं है। तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कैलकुलेट नहीं होगा। आपका टोटल क्रेडिट साइड का टोटल कितना है, फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है। अब इसमें से आप डेबिट साइड के टोटल को माइनस कर दीजिए, तो डेबिट साइड का टोटल हमारा कितना आया था, sixteen thousand eight hundred plus fifteen hundred eighty. तो सिक्सटीन थाउजेंड एट हंड्रेड तो पहले ही था, उसमें आप फिफ्टीन हंड्रेड एट्टी और ऐड कर दीजिए, तो ज़ीरो एट आठ पाँच तेरह का तीन बचे एक छः एक सात एक आठ, अठारह हज़ार तीन सौ अस्सी। तो eighteen thousand three hundred eighty हमारा क्या हो गया, क्रेडिट साइड का टोटल। इसको हम इसमें से माइनस कर देंगे, ठीक है। अब इसमें से आप माइनस कर दीजिए, ज़ीरो दस में से आठ के बचे दो, ठीक, और नौ में से तीन के बचे छः, नौ में से आठ के बचे एक, चार में से एक के बचे तीन, thirty one thousand six hundred twenty. तो हमें ये मिल गया है। तो चलिए यहाँ पे हमारा डिविजिबल प्रॉफिट हमें मिल चुका है। तो डिविजिबल प्रॉफिट कहाँ लिखा जाएगा, यहाँ पे हम लिखेंगे thirty one thousand six hundred twenty, ठीक। और टोटल में क्या आएगा, जो टोटल ज़्यादा है वही दोनों साइड लिखा जाएगा। जैसे फिफ्टी थाउजेंड ज़्यादा था तो यही दोनों साइड लिखा जाएगा, ठीक। चाहो तो आप इसे कैलकुलेट कर लो, चारों, अ, तीन और दो पाँच, पाँचों चीज़ को ऐड करो तो यही आएगा फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है। तो हमें पी एंड एल एप्रोप्रिएशन बन चुका है। अब हमें इस क्वेश्चन में क्या कहा है बनाने को, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। चलिए देखिए पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट कैसे बनेगा।
पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, ठीक। तो चलिए देखिए पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में क्या करते हैं हम, पर्टिकुलर पार्टनर यहाँ पे हमारे कितने हैं, दो पार्टनर है ए एंड बी, तो पार्टनर ए, ठीक, और एक है पार्टनर बी। फिर हमारा क्या आ जाएगा, ऐसे यहाँ आ जाएगा, फिर particular A partner and B partner, तो ये दो पार्टनर हमारे हो गए। तो ये हमारा क्या बन गया, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, ठीक है। तो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में ये हमारा क्या हो गया, सब में यही होता है डेबिट साइड, और आपका जो राइट हैंड होता है वो क्रेडिट साइड, ठीक। तो जब भी हम पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट प्रिपेयर करते हैं तो उसमें हम सबसे पहली चीज़ क्या रिकॉर्ड करते हैं, हम सबसे पहली चीज़ उसमें रिकॉर्ड करते हैं ओपनिंग कैपिटल, तो जो कि कहाँ आता है, credit side, by balance brought down. तो जैसा कि हम लोग क्वेश्चन में चेक कर चुके हैं, फिर से देख ले, क्वेश्चन में हमें कैपिटल दी हुई है fifty thousand and thirty thousand, तो ये कैपिटल आ जाएगी यहाँ पे, ए की कैपिटल है फिफ्टी थाउजेंड और बी की कैपिटल है थर्टी थाउजेंड, ठीक। अब हमें क्या करना है, पार्टनर्स को देखिए क्या क्या चीज़ें मिला, हम पी एंड एल अप्रोप्रिएशन से ही डाल देंगे। सबसे पहले इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है तीन हज़ार और अठारह सौ, तो ये आ जाएगा यहाँ पे बाई इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, ठीक है। तो इसका आ गया थ्री थाउजेंड, इसका आ गया एटीन हंड्रेड, ठीक है। फिर जरा देखिए क्या है, कमीशन है, ए का और बी का दोनों का कमीशन है, तो हम डाल देंगे यहाँ बाई कमीशन, ठीक है, बाई कमीशन। ए का है सिक्स थाउजेंड और बी का है फिफ्टीन हंड्रेड एट्टी, ठीक है। तो बी का कमीशन हो गया। अब इसके बाद क्या हमारा सैलरी, तो सैलरी किसको मिल रही है, केवल बी को, तो बाई सैलरी। जितनी भी चीज़ पार्टनर के लिए इनकम होती है वो सब क्रेडिट साइड जाती हैं। अगर आपको ये क्वेश्चन समझ में आ रहा है तो चैनल, चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। तो यहाँ क्या आ जाएगा, बाई सैलरी। सैलरी किसको मिल रही है, I think केवल बी को मिल रही है, ठीक है। तो बी को सैलरी कितनी मिल रही है, सिक्स थाउजेंड, तो बी की कॉलम में आप डाल देंगे सिक्स थाउजेंड रुपीज़, ठीक। अब इसके बाद क्या है, हमारा प्रॉफिट हुआ था पी एंड एल अप्रोप्रिएशन में, तो by profit and loss appropriation अकाउंट, ठीक। तो हमारा जैसे कि प्रॉफिट कितना आया था इकतीस हज़ार छः सौ बीस, इसको हम डिस्ट्रीब्यूट कर दें। क्वेश्चन में चेक कर लें हमें प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या दिया है। हमें यहाँ पे profit sharing ratio three to one दिया है, तो थ्री टू वन में हम इसे डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे इकतीस हज़ार छः सौ बीस को, ठीक। तो इकतीस हज़ार छः सौ बीस को हम प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, तो ए का प्रॉफिट कितना आएगा thirty one thousand six hundred twenty into three upon four, क्योंकि थ्री इज टू वन है। इस तरह से बी का आएगा thirty one thousand six hundred twenty into one upon four, ठीक। चलिए इसको हम कैलकुलेट करते हैं। फोर वन जा फोर, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, बचा थ्री, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स और जीरो फोर फाइव जा ट्वेंटी, ये आ जाएगा। इसको भी हम कैलकुलेट करेंगे तो ये है सेवन नाइन जीरो फाइव, ठीक। अब आप इसे मल्टीप्लाई कर दीजिए, थ्री फाइव जो फिफ्टीन का फाइव बचे वन, वन आ जाएगा, थ्री नाइन जो ट्वेंटी सेवन, सेवन लिखा टू, थ्री सेवन जो twenty one, twenty one plus two twenty three, ठीक है। और इसका आ जाएगा seven thousand nine hundred five, ठीक। तो हमें डिविजिबल प्रॉफिट मिल गया है। अब इसको हम कहाँ डालेंगे, यहाँ पे। तो ए का है twenty three thousand seven hundred fifteen, ठीक, और बी का है seven thousand nine hundred five, seven thousand nine hundred five. अच्छा, इस क्वेश्चन में हमें देखिए ड्राइंग भी गिवन थी, तो ड्राइंग कहाँ आता है, डेबिट साइड आता है, to drawing. Interest on drawing तो कहा नहीं, तो उसे कैलकुलेट करना ही नहीं था। तो जैसा कि आप लोग क्वेश्चन में देख पाएंगे कि ड्राइंग कितना है, क्वेश्चन में हमें दिख रहा है यहाँ पर जो ड्राइंग है वो हमारे पास है एट थाउजेंड, ठीक है। ये देखिए एट थाउजेंड ए की है और बी की छः हज़ार है, तो हमें दोनों को पता है आठ हज़ार और छः हज़ार। तो एट थाउजेंड हमारी ए की है और बी की है सिक्स थाउजेंड, ठीक है। तो हमें सिक्स थाउजेंड मिल गया ड्राइंग। अब देखिए इसमें हमें और तो कुछ बचा नहीं जो पार्टनर्स को देना है, यहाँ पे कुछ भी या एक्सपेंस या इनकम है कुछ नहीं है। तो हम क्या करेंगे, टोटल करेंगे और डिफरेंस कैलकुलेट करेंगे, ठीक। जैसा कि आप सबसे पहले ए का टोटल करेंगे, तो ए का टोटल जब आप करेंगे पचास और नौ, फिफ्टी नाइन थाउजेंड होता है। तो इसको ज़रा हम टोटल कर लें, फाइव वन सेवन थ्री और नहीं नौ तीन बारह का दो, दो बचे एक, पाँच एक छः, छः दो आठ, Eighty two thousand seven hundred fifteen आ रहा है इसका टोटल। और इधर कितना एट थाउजेंड ड्राइंग है, तो एट थाउजेंड की ड्राइंग माइनस कर दीजिए आप इसमें से, कितना बचा फाइव वन सेवन, बारह में से आठ गए बचे चार, और ये seven, seventy four thousand seven hundred fifteen, तो ये आ जाएगा टू बैलेंस कैरिड डाउन। ठीक है, कितना आ गया एक का seventy four thousand seven hundred fifteen. इधर से हम बी का कैलकुलेट कर लेंगे। बी का इधर कितना आ रहा है टोटल फाइव एट, ठीक, आठ पाँच तेरह का तेरह, तेरह प्लस नौ बाईस, बाईस का दो बचे दो, दो एक तीन, तीन एक चार, चार छः दस, दस सात सत्रह का सात बचे एक, forty seven thousand two hundred eighty five. तो forty seven thousand two hundred eighty five आ रहा है इधर का क्रेडिट का टोटल, और डेबिट में कितना है केवल सिक्स थाउजेंड, तो सिक्स थाउजेंड इसमें से माइनस कर दीजिए तो आपका कितना बचा है forty one thousand two hundred eighty five. ठीक है, और टोटल दोनों साइड जो ज़्यादा है वही लिखेंगे, जैसे ए में टोटल क्या था eighty two thousand seven hundred fifteen, ठीक है, और जो बी का टोटल था वो था forty seven thousand two hundred eighty five. ठीक, ये आपने लिख दिया तो आपका एक आंसर कंप्लीट हो गया। ठीक है, तो चलिए आई थिंक आप सबको ये क्लियर हो गया होगा कि कितना आ रहा है आंसर। ठीक है, और होप सो आपको समझ में आया होगा। तो अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, और चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Bye bye, tata, take care.